madhyapradesh के राजगढ़ जिले में कलेक्टर द्वारा किए गए कृत्य का विरोध पूरे देश में किया जा रहा है। इसी प्रदेश व्यापी आंदोलन के चलते उमरिया जिले में भाजपा कार्यकर्ताओं ने कलेक्टर कार्यालय के सामने धरना प्रदर्शन किया और राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा।
कलेक्टर कार्यालय के सामने भाजपा कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन करते हुए प्रदेश सरकार की खामियों को गिनवाया। इसके साथ ही अभद्रता और वादा खिलाफी के आरोप भी लगाए। यह प्रदर्शन भाजपा के प्रदेश मंत्री एवं भाजपा के चुरहट विधायक शारदेंदु तिवारी, उमरिया बांधवगढ़ के विधायक शिवनारायण सिंह और भाजपा जिला अध्यक्ष मनीष सिंह के नेतृत्व में किया गया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम ज्ञापन भी सौंपा।
आज पूरे प्रदेश में जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में किया जा रहा है। मुख्य उद्देश्य जो अभी कुछ प्रशासनिक के मुखिया एक महिला आईएएस के द्वारा जो हमारे राष्ट्रभक्त लोगों ने सीए को लेकर के समर्थन में एक रैली निकाली थी, उसमें जो उनके द्वारा हाथ कार्यकर्ताओं को उठाया गया, उसके विरोध में।
भारतीय जनता पार्टी के या अन्य दलों के भी जो लोग हैं, सामान्य नागरिक भी जो इनकी नीतियों से असंतुष्ट है, जो इनके वचनों के से हट जाने के कारण इनके ऊपर प्रश्न उठा रहा है, उनको उनको जिस तरह से प्रताड़ित करने का काम यह सरकार कर रही है, उसके विरोध में आज हम यहाँ उमरिया में हमारे विधायक माननीय शिवनारायण सिंह जी, जिलाध्यक्ष मनीष सिंह जी और हमारे अन्य वरिष्ठ नेता मिथिलेश जी, आशुतोष जी और सबके साथ हम लोग ने यहाँ घेराव किया था। चूँकि उमरिया की स्थिति अपने आप में भी विचित्र है, यहाँ मैं खैरवार गांव में गोली चालन की घटना हुई है, उमराव नदी पूरी पूरी की पूरी लगभग समाप्त की स्थिति में हो गई है। बड़े बड़े बड़ी बड़ी मशीनें यहाँ लोगों की पकड़ी गई हैं और उन, उनके ऊपर कोई गंभीर कार्रवाई नहीं हुई है। तो हमें समझ में आ रहा है कि यहाँ के कुछ बड़े कांग्रेस के जो नेता हैं उन्होंने अवैध रूप से ज़मीनों पर कब्जे कर रखे हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है।
अब देखना यह होगा कि भाजपा द्वारा लगातार विरोध करने पर क्या राजगढ़ कलेक्टर निधि निवेदिता पर कार्रवाई की जाएगी। JSR times के लिए उमरिया से प्रवीण तिवारी की रिपोर्ट।